देखते हैं आज का editorial, keeping it relevant. Keeping it relevant, किसी चीज़ को प्रासंगिक बनाए रखना। कीप समथिंग का मतलब है उस चीज़ को बनाए रखना। रिलेवेंट प्रासंगिक, appropriate to the current time. यहाँ हम बात करने वाले हैं COP meetings, conference of parties है ना, ये सीओपी का फुल फॉर्म है यहाँ पे कॉप मीटिंग्स, जो कि जलवायु परिवर्तन से संबंधित है। COP meetings must use climate science to promote justice and equity. कि ये जो कॉप मीटिंग्स हैं इनको ज़रूर प्रयोग करना चाहिए किस चीज़ का? क्लाइमेट साइंस का, कि जलवायु से संबंधित जो विज्ञान है उसका प्रयोग करना चाहिए। किस चीज़ को प्रमोट करने के लिए, किस चीज़ का प्रचार प्रसार या किस चीज़ को बढ़ावा देने के लिए? जस्टिस एंड इक्विटी, न्याय, इक्विटी। इक्विटी का मतलब भी यही होता है फेयरनेस, निष्पक्षता, कि भाई ये जो मीटिंग्स होती हैं इन मीटिंग्स में जलवायु साइंस है ना, क्लाइमेट साइंस का ध्यान रखते हुए न्याय और निष्पक्षता को प्रमोट किया जाए। सिंस उन्नीस सौ पंचानवे, when the first of the United Nations Conference of Parties was organized, यानी कि ऑर्गेनाइज आयोजित करना, कि उन्नीस सौ पंचानवे से, यानी कि उन्नीस सौ पंचानवे में पहली बार क्या हुआ था, United Nations Conference of Parties की पहली जो है सीओपी की मीटिंग हुई थी। तब से लेके अब तक इट हैज़ अंडरगोन, अंडरगो का मतलब होता है गुजरना, अ रिमार्केबल शिफ्ट, शिफ्ट का मतलब हुआ एक तरह से बदलाव, रिमार्केबल का मतलब हुआ उल्लेखनीय, रिमार्केबल शिफ्ट का मतलब हुआ कि भाई ज़बरदस्त परिवर्तन आया है, बहुत ज़्यादा उल्लेखनीय बदलाव आया है। इन, इन कैरेक्टर, कि ये जो सीओपी है इसका पूरा की पूरा कैरेक्टर की अगर हम बात करें, इसके पूरे की पूरे स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें, तो इस स्ट्रक्चर में बहुत ही उल्लेखनीय बदलाव आया है। यानी कि ये जो सीओपी मीटिंग्स हैं ये कई परिवर्तनों से गुजरी हैं। फ्रॉम स्टफी, स्टफी का मतलब होता है कि भाई मान लो कोई कमरा है वो बहुत ही छोटा है, एक तरह से एयरलेस, उसको हम बोलेंगे स्टफी, एकदम ठसाठस भरा हुआ है, फ्रेश एयर की कमी है। Closed door meetings peopled by, यहाँ पे ये जो पीपल है इसका प्रयोग वर्ब के रूप में किया गया है।
If a place is peopled by people, तो इसका मतलब ये होता है जब हम बोलते हैं ना वर्ब के रूप में कि भाई कोई जगह है पीपल्ड बाय पीपल, तो इसका मतलब ये होता है कि कई लोग जो है वहाँ पे मूव कर गए हैं बाय ब्यूरोक्रेट्स एंड टेक्नोक्रेट्स। तो देखो पहले क्या हुआ करता था, एक छोटा सा कमरा है, है ना, एयरलेस कमरा, क्लोज्ड डोर मीटिंग हुआ करती थी सीओपी की, और उस मीटिंग में कौन हुआ करते थे, नौकरशाह और टेक्नोक्रेट्स, है ना, टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए लोग, यानी कि कुछ लोग इकट्ठे हुए और उन्होंने मीटिंग कर ली। अब क्या परिवर्तन आया है, दे हैव मॉर्फ्ड। अब ये जो मीटिंग्स हैं ये परिवर्तित हो चुकी है। मॉर्फ का मतलब होता है स्ट्रक्चर का बदलना, परिवर्तन, है ना, खास करके जो आकार है उस आकार में परिवर्तन आना। इनटू अ कार्निवल, कार्निवल का मतलब होता है उत्सव, एक तरह का फेस्टिवल। तो ये मीटिंग जो कि क्लोज्ड डोर मीटिंग्स हुआ करती थी जिनमें सिर्फ ब्यूरोक्रेट्स या टेक्नोक्रेट्स हुआ करते थे, अब ये चेंज हो गई है, अब इनका स्वरूप बदल गया है और अब ये एक उत्सव के रूप में परिवर्तित हो चुकी हैं। Official officialdom has of course grown with the UN climate secretariat bursting at officialdom. इसका मतलब क्या हो गया कि भाई ये जो ऑफिशियल, जो आधिकारिकता होती है ना आपकी, देखो ऑफिशियल का मतलब हो गया आधिकारिक, तो ऑफिशियल डॉम का मतलब हो गया कि जो आधिकारिकता है उसको और ज़्यादा बड़ा चढ़ा के दिखाना। तो ये जो ऑफिशियल डॉम है इसमें भी वृद्धि हुई है। UN climate secretariat bursting at the seams, इस ईडियम को देखते हैं हम यहाँ पे, बर्स्टिंग एट द सीम्स, इसका मतलब ये होता है कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा मात्रा में लोग आ रहे हैं। जब हम बोलते हैं ना if a place is bursting at the seams, तो इसका मतलब होता है it has a very large number of people with reams of subsidiary bodies. Reams, reams का मतलब भी यहाँ पे हो जाएगा a very large amount of subsidiary, subsidiary का मतलब हो जाएगा सहायक बॉडीज, इकाई, यानी कि यूएन क्लाइमेट सचिवालय जो है वहाँ पे बहुत ज़्यादा मात्रा में लोग हमें देखने को मिल रहे हैं। इसके अलावा कई जो सहायक इकाइयाँ हैं उनसे जुड़े हुए जो लोग हैं वो हमें देखने को मिल रहे हैं। कई वर्किंग ग्रुप्स इस मीटिंग में इकट्ठे हो रहे हैं। And intricately convoluted, intricately, intricate का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड, है ना, उसको बोलते हैं इंट्रिकेट। और कॉन्वोल्यूटेड, कॉन्वोल्यूटेड का मतलब भी यही होता है एक्सट्रीमली कॉम्प्लेक्स एजेंडा आइटम्स, है ना। तो कुल मिला के हम क्या देख रहे हैं कि एंड Intricately convoluted agenda items. तो कुल मिला के आप ये कह सकते हो कि ये जो ऑफिशियल डोम है इसमें वृद्धि हुई है। पहले क्या हुआ करता था कि भाई बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड तरीके से या कुछ ही लोग जो है मीटिंग करके और डिसाइड कर लेते थे, उसकी जगह पे परिवर्तन आया है और अब हमें कई इकाइयाँ और उन इकाइयों से जुड़े हुए लोग इस मीटिंग में देखने को मिल रहे हैं। But this has been accompanied by the burgeoning of activist group. Accompanied by का मतलब है साथ में होना, तो इसके साथ में हमें और क्या देखने को मिल रहा है, बर्जियोनिंग। बर्जियोनिंग का मतलब होता है बढ़ते हुए, है ना, रैपिडली कोई चीज़ जो है बढ़ती जा रही है। Of activist groups, indigenous groups, indigenous का मतलब होता है देशी, स्वदेशी। तो क्या है ये जो एक्टिविस्ट ग्रुप है ना, जो एक तरह से जलवायु परिवर्तन के पक्ष में काम करने वाले लोग हैं, उनकी बढ़ती हुई संख्या, जो स्वदेशी समूह है उनकी बढ़ती हुई संख्या, big and small business, consultancies, traders and a vast, vast का मतलब बहुत ही विशाल, मीडिया प्रेजेंस। तो कुल मिला के ये सब कुछ हमें देखने को मिल रहा है कि लगातार हमें बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, किन में, कार्यकर्ताओं में, स्वदेशी समूहों के, इसके अलावा छोटे और जो बड़े बिजनेस हैं, कंसल्टेंसीज जो हैं, ट्रेडर्स हैं, इसके अलावा बहुत ही ज़्यादा मात्रा में मीडिया की मौजूदगी इन मीटिंग्स में हमें देखने को मिल रही है। It is on the one hand, एक और ये बहुत ही फेयर है, बहुत ही ठीक है, उचित है, टू कंक्लूड, ये निष्कर्ष निकालना दैट कि this is a welcome development, कि भाई ये जो हो रहा है, लोगों की मौजूदगी बढ़ रही है, तो एक तरह तो हम एक और तो हम ये कह सकते हैं, ये निष्कर्ष निकालना बिल्कुल उचित है कि भाई ये एक स्वागतपूर्ण डेवलपमेंट है कि भाई ठीक है, अच्छा विकास हो रहा है। And due to the growing awareness, due to का मतलब होता है के कारण, ग्रोइंग अवेयरनेस बढ़ती हुई जागरूकता, ऑफ, अब ये जागरूकता किस चीज़ के प्रति आ रही है, ऑफ हाउ एंथ्रोपोजेनिक, एंथ्रोपोजेनिक का मतलब होता है मानवजनित, यानी कि जिसका कारण मानव है। एंथ्रोपोजेनिक का मतलब होता है, खास करके हम इसकी बात करते हैं कि पॉल्यूशन या फिर एनवायरमेंटल चेंज जो कि मानवीय गतिविधियों के कारण हुआ है, क्लाइमेट चेंज। एम्पलीफाइड बाय, है ना, देखो एम्पलीफाई कर देने का मतलब होता है उसे और बढ़ा देना, किसी चीज को और बढ़ा देना। Amplified by centuries of industrialisation. तो कुल मिला के इस चीज़ के प्रति अवेयरनेस बढ़ी है कि ये जो क्लाइमेट चेंज हमें देखने को मिला है ये एंथ्रोपोजेनिक है, यानी कि क्लाइमेट चेंज जो प्रदूषण हमने फैलाया है ये मानव जनित है, और इस प्रदूषण को और बड़ा हमने कर दिया, एम्पलीफाई कर दिया, किस चीज़ से? बाय सेंचुरीज ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन, कि कई शताब्दियों से ये जो औद्योगिकरण हम देख रहे हैं, इंडस्ट्रियलाइजेशन देख रहे हैं, इसके कारण ये क्लाइमेट चेंज जो है धीरे-धीरे बड़ा होता चला गया, इसके प्रति लोगों में अवेयरनेस बढ़ी है। पॉजेस, पॉज का मतलब होता है खड़े करना। जैसे हम बोल सकते हैं कि भाई ये जो प्रॉब्लम है इसने हमारे सामने एक चुनौती खड़ी कर दी है, an existential threat to humanity, humanity मानवता। तो कुल मिला के ये अवेयरनेस बढ़ी है कि भाई ये जो क्लाइमेट चेंज है, ये जो जलवायु परिवर्तन है, इसने हमारे सामने एक अस्तित्वगत संकट खड़ा कर दिया है ना। थ्रेट का मतलब हो गया खतरा, एग्जिस्टेंशियल अस्तित्वगत, यानी कि क्लाइमेट चेंज के कारण जो पूरी की पूरी मानवता है उसका अस्तित्व ही खतरे में आ गया है। क्लाइमेट डिनायलिस्ट, डिनायलिस्ट का मतलब होता है कोई व्यक्ति जो कि किसी चीज़ को मानने से इनकार कर देता है। कोई बात है जो कि साइंटिफिकली प्रूवन है, मेजोरिटी उस चीज़ को सपोर्ट कर रही है ना कि भाई एविडेंस बेस्ड कोई बात है, लेकिन आप उसको नहीं मानते। तो पहले कुछ लोग थे, या आप कह सकते हो कि कुछ लोग थे, वो क्या थे, क्लाइमेट डिनायलिस्ट थे, यानी कि क्लाइमेट से संबंधित जो बातें हैं ना उनके प्रति वो जो है एक तरह से अपना विश्वास नहीं दिखाते थे। वसीफेरस, वसीफेरस का मतलब होता है किसी बात को बहुत ही जोश और दमदार तरीके से कहना, बहुत ही प्रचंडता पूर्वक अपनी बात को कहना, है ना। तो हम कहेंगे कि यार ये बहुत ही ज़्यादा वसीफेरस हो रहा है। And significant in power corridors, और सिग्निफिकेंट का मतलब है बहुत ही अच्छी खासी मात्रा में जो पावर में जो लोग थे, है ना, यानी कि जो सत्ता में जो लोग थे, even until a decade ago, वो भी एक दशक पहले तक, यानी कि कुछ लोग थे जिन्हें आप कह सकते हो कि क्लाइमेट डिनायलिस्ट, यानी कि साइंटिफिक बेस्ड क्लाइमेट से संबंधित जो बातें हैं उनको न मानने वाले, बहुत ही प्रचंडता पूर्वक जो है अपनी आवाज़ को रखने वाले, पावर पे जिनकी पकड़ थी, वे भी एक दशक तक क्लाइमेट चेंज से जुड़ी हुई जो बातें हैं ना उनको इग्नोर करते थे, even until a decade ago are. और अब ये जो व्यक्ति हैं आर नाउ रेलीगेटेड. रेलीगेट का मतलब क्या होता है? रेलीगेट का मतलब होता है डाउनग्रेड, यानी कि अपने दर्जे को नीचे कर लेना है, नीचे चले जाना। टू द ऑब्स्क्यूरिटी, ऑब्स्क्यूरिटी का मतलब होता है अस्पष्टता, उसको हम बोलते हैं ऑब्स्क्यूरिटी, है ना, अस्पष्टता। ऑफ द डार्क नेट, कि भाई ये जो क्लाइमेट चेंज से जुड़ा हुआ पूरा की पूरा नेट है ये इतना ज़्यादा, इतना क्लियर नहीं है, बहुत ही ज़्यादा अस्पष्ट है। तो कुल मिला के पहले कुछ लोग, खास करके पावर से जुड़े हुए लोग, जो कि क्लाइमेट चेंज से जुड़ी हुई जो बातें उनको इग्नोर किया करते थे, वो भी अब नीचे आ गए हैं और कुल मिला के वे इसकी अस्पष्टता को स्वीकार करते हैं।
भाई उनको भी लगने लगा है कि भाई ये जो बातें हो रही हैं वो ठीक हैं। अलॉन्ग विथ, अलॉन्ग विथ के साथ में फ्लैट अर्थरर्स। देखो फ्लैट अर्थर, इसका एक तो मतलब क्या होता है, ऐसे लोग जो ये मानते हैं कि ज़मीन चपटी है। दूसरा इसका मतलब होता है ऐसे लोग जिनके विचार जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा आउटडेटेड हैं, जिनके विचार आप कह सकते हो कि साइंस बेस्ड नहीं है, उनको हम कहेंगे flat eartherers. And their ranks filled by, तो कुल मिला के ये जो फ्लैट अर्थरर्स थे, यानी कि ऐसे लोग जो कि पारंपरिक चीज़ों में विश्वास रखते हैं, नैरो माइंडेड थे, है ना, जलवायु परिवर्तन से जिनको कोई लेना देना नहीं था, तो ऐसे लोग जो हैं उनकी जो रैंक्स है, यानी कि उनकी जगह अब कौन आ गए हैं, फिल्ड बाय पारवेन्यूस। पारवेन्यू का मतलब होता है कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसका प्रभाव बढ़ने लगा है। उसके प्रभाव बढ़ने के कोई कई कारण हो सकते हैं कि वो धीरे-धीरे अमीर होने लगा है, सक्सेसफुल होने लगा है, उसका डोमिनेंस बढ़ने लगा है, तो उसको हम का-, क्या कहेंगे, पारवेन्यू। तो कुल मिला के ये जो फ्लैट अर्थरर्स हैं, तो यहाँ पे ध्यान रखना, फ्लैट अर्थरर का मतलब हो गया ऐसे लोग जिनके विचार आउटडेटेड हैं, तो उनकी जगह अब कौन आ रहे हैं, पारवेन्यूस आ रहे हैं ना, ऐसे लोग आ रहे हैं जिनका प्रभाव बढ़ रहा है। पारवेन्यूस यहाँ पे हम बात करने वाले हैं जो कि आप कह सकते हो कि क्लाइमेट के क्षेत्र में जिनका प्रभाव बढ़ रहा है, वे इनकी जगह ले रहे हैं। And the pivoting merchants of the fossil fuel era. Pivoting merchant से मतलब क्या हो जाएगा, पिवट का मतलब होता है द सेंट्रल और मोस्ट इंपॉर्टेंट पर्सन और थिंग, उसको हम बोलते हैं pivot. Pivoting merchants of the fossil fuel era who see opportunity. अब देखो अगर हम बात करें उन व्यापारियों की, है ना, बहुत ही महत्वपूर्ण व्यापारी of the fossil fuel era, यानी कि फॉसिल फ्यूल का मतलब हो गया जीवाश्म ईंधन, इरा का मतलब हो गया युग, यानी कि जीवाश्म ईंधन के युग से संबंधित लोगों की अगर हम बात करें तो वे लोग भी अब इस चीज में अवसर तलाश रहे हैं। In the messianic spousal, messianic का मतलब हो जाएगा यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा पैशनेट, फर्वेंट, है ना, उत्साहपूर्ण। स्पाउजल, स्पाउजल का मतलब हो जाएगा अडॉप्शन, किसी चीज को अपनाना। Of renewable energy, renewable energy का मतलब हो गया नवीकरणीय ऊर्जा, यानी कि जो ऊर्जा के नवीकरणीय स्रोत हैं, जैसे कि सौर ऊर्जा है, पवन ऊर्जा है। तो कहने का मतलब है कि जो आउटडेटेड विचारों वाले लोग थे, फ्लैट अर्थरर्स जो थे, उनकी जगह अब किनका डोमिनेंस बढ़ता जा रहा है, ऐसे लोगों का जो कि रेन्यूएबल एनर्जी में अवसर देखते हैं, यानी कि जिन्हें लगता है कि भाई हमारा जो भविष्य है वो रेन्यूएबल एनर्जी में ही है।
There is no country today, कोई भी ऐसा देश नहीं है आज की डेट में, that will not publicly affirm, publicly affirm का मतलब हो गया सार्वजनिक रूप से इस चीज़ की पुष्टि करना। तो कोई भी देश ऐसा नहीं है आज की डेट में जो कि सार्वजनिक रूप से इस बात की पुष्टि न करे its faith in the scientific assessment, यानी कि प्रत्येक देश जो है अब इस चीज़ में विश्वास करता है, किस चीज़ में? साइंटिफिक असेसमेंट में, वैज्ञानिक मूल्यांकन में। दैट, और हर देश लगभग ये मानता है कि green house gas emission, emission का मतलब क्या होता है? छोड़ना किसी चीज़ को, जैसे आप धुआँ छोड़ते हो, ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन हम कह सकते हैं इसे हिंदी में। Green house gas emissions must be contain, contain का मतलब होता है किसी चीज़ को कंट्रोल करना, उसे नियंत्रित करना। ड्रास्टिकली, ड्रास्टिकली का मतलब होता है बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से। टू कैप, कैप का मतलब है कि भाई रोक देना किसी चीज़ को, लिमिट लगा देना उस चीज़ पर। टू कैप द राइज, बढ़ोतरी, in global temperatures to 1.5 degree Celsius. तो हर देश जो है लगभग इस चीज़ में विश्वास करता है, किस चीज़ में? साइंटिफिक असेसमेंट में ना, हर चीज़ इस बात को मानता, हर देश इस बात को मानता है कि ये जो ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन है इसे बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से कंट्रोल किया जाना चाहिए, यानी कि ये जो ग्लोबल टेम्परेचर में जो राइज हमें देखना, देखने को मिल रहा है वो 1.5 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। एंड येट, तो कुल मिला के लगभग लगभग हर देश इस चीज़ को स्वीकार करता है कि भाई ये जो ग्लोबल टेम्परेचर्स है इसमें बढ़ोतरी को रोका जाना चाहिए। फिर भी and yet it has never inspired any sense of urgency, यानी कि इतना सब कुछ पता होते हुए भी, इंस्पायर का मतलब क्या होता है? एक तरह से उत्साह जगाना किसी चीज़ में। सेंस ऑफ अर्जेंसी का मतलब हुआ कि भाई हाँ ये चीज़ बहुत ही अर्जेंट है और इस पर काम करना जरूरी है। To cut fossil fuel use, कि ये जो जीवाश्म ईंधन है, खास करके ये जो पेट्रोल डीजल का प्रयोग है, इसमें कमी की जाए और कमी करना बहुत ही अर्जेंट है, ऐसा किसी देश ने नहीं सोचा। यानी कि लगभग हर देश ये मानता है कि ये जो ग्रीन हाउस गैस एमिशन है उसमें फॉसिल फ्यूल का बहुत बड़ा योगदान है, और फिर भी फॉसिल फ्यूल को कट करने के प्रति किसी तरह की अर्जेंसी जो है देश नहीं दिखाते। द डोमिनेंट, डोमिनेंट का मतलब है बहुत ही मुख्य, बहुत ही प्रभावी, the dominant source of green house gases, कि ये जो फॉसिल फ्यूल है ये क्या है, बहुत ही प्रमुख सोर्स है किस चीज़ का, ग्रीन हाउस गैसेस का, और इसे कट करने में कोई भी देश जो है सेंस ऑफ अर्जेंसी नहीं दिखा रहा है। दैट, जब कोई सेंटेंस दैट से शुरू होता है तो उसका मतलब होता है यह तथ्य की, यह बात की। That it has taken nearly three decades for C O P, यह बात कि लगभग तीन दशक लग गए सी ओ पी को इस बात को एक्नॉलेज करने में। एक्नॉलेज करने का मतलब होता है किसी चीज को मानना, उसे स्वीकार करना। दिस फैक्ट, कि इस तथ्य को स्वीकार करने में सीओपी को तीन दशक लग गए हैं ना, कि हाँ भाई इसको कंट्रोल करना कितना ज़रूरी है और इस पर ध्यान देना कितना ज़रूरी है। As laid out in the Dubai consensus, कि ये जो दुबई कंसेंसस हुआ, दुबई कंसेंसस का मतलब है कि ये जो दुबई में सीओपी की मीटिंग हुई, देखो कंसेंसस का मतलब हो गया एक तरह का एग्रीमेंट है ना, एग्री करना किसी बात पे। लेआउट, लेआउट का मतलब है कि कोई बात कहीं पे रखी गई है, तो दुबई में ये जो कॉन्फ्रेंस हुई वहाँ पे ये जो बात रखी गई उसमें इस बात को माना गया कि भाई लगभग तीन दशक लग गए इस चीज़ को स्वीकार करने में कि ये कितना अर्जेंट है। तो ये इस बात को सजेस्ट करता है, इस बात को दिखाता है दैट पॉलिटिकल एक्सपेडियंसी, एक्सपेडियंसी का मतलब होता है कन्वीनियंस, यानी कि एक्सपेडियंसी का मतलब होता है कि आप वो काम करते हो जो कन्वीनियंट है, जो प्रैक्टिकल है, भले ही वो इमोरल हो, भले ही वो अनैतिक हो। That political expediency and strategic second guessing has unfortunately weaponized. Weaponize का मतलब होता है किसी चीज़ को हथियार की तरह इस्तेमाल करना, इवन यहाँ तक कि क्लाइमेट साइंस, कि ये जो जलवायु विज्ञान है, इस जलवायु विज्ञान का भी एक तरह से इसको भी वेपनाइज कर दिया गया है, इसको भी हथियार की तरह प्रयोग किया जा रहा है। अनफॉर्चुनेटली, दुर्भाग्य से। सेकेंड गेसिंग, सेकेंड गेसिंग का मतलब होता है ये अनुमान लगाना कि अगला व्यक्ति फ्यूचर में क्या करेगा। तो कई जो देश है ना वो भी क्या कर रहे हैं, ये जानते हुए कि ये जो ग्रीन हाउस गैसेस है इनको कंट्रोल करना, फॉसिल फ्यूल, फ्यूल का जो यूज़ है उसे कट करना बहुत ज़रूरी है, लेकिन फिर भी उनके लिए पॉलिटिकल एक्सपेंडेंसी, लेकिन वो जो देश है ना वो किस हिसाब से काम कर रहे हैं, पॉलिटिकल एक्सपेडियंसी के हिसाब से, कन्वीनियंस के हिसाब से काम कर रहे हैं, गैस लगाते हुए काम कर रहे हैं कि अगला देश क्या करेगा। तो हम यह कह सकते हैं कि ये जो क्लाइमेट साइंस है इसको भी हथियार की तरह इस्तेमाल किया जा रहा है। दस, इस प्रकार से कंट्रीज, देश रेस्पॉन्सिबल फॉर, जो कि जिम्मेदार हैं किस चीज़ के लिए, most of the human emitted carbon, यानी कि ऐसे देश जो कि रेस्पॉन्सिबल हैं किस चीज़ के लिए, कि जो मानव जनित उत्सर्जन है कार्बन का, कि कार्बन का मानव जनित ज़्यादा, most of the human emitted carbon, कि मानव के द्वारा जो ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में कार्बन का उत्सर्जन किया गया है ना, उसके लिए जो देश रेस्पॉन्सिबल हैं, पॉइंट टू, वे इशारा करते हैं, point to record temperatures and their links to राइजिंग एमिशंस, वे इस ओर इशारा करते हैं किस चीज़ की ओर, रिकॉर्ड टेम्परेचर्स है ना, कि भाई ये जो टेम्परेचर है उसमें बहुत ही ज़्यादा वृद्धि होती जा रही है। एंड देयर लिंक, और ये जो टेम्परेचर में वृद्धि हो रही है इसका लिंक किससे है, राइजिंग एमिशंस, बढ़ता हुआ जो उत्सर्जन है फैक्ट्रीज के माध्यम से, व्हीकल्स के माध्यम से जो बढ़ता हुआ उत्सर्जन है, वो उत्सर्जन और जो टेम्परेचर में बढ़ोतरी हो रही है वो, इनमें डायरेक्ट लिंक है। व्हेन आर्ग्यूइंग फॉर, तो ये जो विकसित देश हैं जो कि most of the human emitted carbon के लिए रेस्पॉन्सिबल हैं, ये जब आर्ग्यू करते हैं, जब अपने तर्क रखते हैं फॉर रेनिंग, रेन का मतलब होता है किसी चीज़ को कंट्रोल करना, रेन के साथ में आता है इन प्रेपोजिशन, रेन इन का मतलब किसी चीज़ को कंट्रोल करना, एमिशंस उत्सर्जन फ्रॉम डेवलपिंग कंट्रीज, कि जो विकासशील देश हैं उनके द्वारा जो उत्सर्जन किया जा रहा है, कार्बन उत्सर्जन किया जा रहा है, उसको कंट्रोल करने के लिए जब ये जो आप कह सकते हो कि विकसित देश हैं वो अपना आर्ग्यूमेंट देते हैं ना, वो इस चीज़ के लिए कहते हैं कि भाई ये उत्सर्जन हो रहा है, इसको कंट्रोल किया जाना चाहिए। हाउएवर, हालांकि दे आर लॉथ, लॉथ का मतलब होता है किसी चीज़ से घृणा करना, उस चीज़ से नफरत करना, टू एक्सेप्ट, लेकिन वे इस चीज़ को, यानी कि जो विकसित देश हैं वे इस चीज़ को स्वीकारने से नफरत करते हैं। This link when developing and island nations demand funds as reparations for devastation. अब देखो ये जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं, विकासशील देश हैं, इसके अलावा जो आइलैंड कंट्रीज हैं, वो जब ये डिमांड करते हैं विकसित देशों से कि भाई हमें फंड दिया जाए, किस चीज़ के लिए फंड दिया जाए, इस रूप में एज रेपरेशन। रेपरेशन का मतलब होता है एक तरह का हर्जाना, क्षतिपूर्ति। फॉर डेवेस्टेशन, डिवेस्टेशन का मतलब हो गया विनाश। ऑलरेडी रीक्ड बाय, रीक का मतलब होता है cause a large amount of damage, उसको बोलते हैं रीक बाय क्लाइमेट चेंज। अब देखो जो विकास, विकसित, विकासशील देश हैं और जो आइलैंड कंट्रीज हैं, उनका कहना है कि भाई ये जो कार्बन उत्सर्जन इतना ज़्यादा मात्रा में हुआ है, इसके लिए सबसे ज़्यादा रेस्पॉन्सिबल है विकसित देश, डेवलप्ड कंट्रीज। तो इन डेवलप्ड कंट्रीज को क्या करना चाहिए, हमें रेपरेशन देना चाहिए। ये जो ऑलरेडी विनाश इतना ज़्यादा हो चुका है ना, इसके लिए आप क्या करो, हमें जो है एक तरह से कंपनसेशन दो। अगर आप चाहते हो कि भाई हम इसमें कमी करें, हम इसमें कटौती करें, क्योंकि आपने जितना ज़्यादा उत्सर्जन किया है उतना तो हमने किया नहीं है ना। तो ये बात जो है विकास, विकसित, विकासशील देश और ये जो आइलैंड नेशंस हैं वो डेवलप्ड कंट्रीज से कहते हैं। The loss and damage fund which received commitment का मतलब हो गया प्रतिबद्धता, वर्थ का मतलब है कितना, 750 मिलियन। अब देखो क्या हुआ है कि फाइनली ये जो अभी हाल ही में दुबई में मीटिंग हुई क्लाइमेट चेंज से संबंधित, इसमें लॉस एंड डैमेज फंड जो है उसको स्थापित किया गया और ये प्रतिबद्धता जताई गई है कि भाई 750 मिलियन डॉलर जो है इसको दिए जाएंगे। And therefore cheered as a COP 28 success. और ये जो फंड हुआ 750 मिलियन डॉलर का, इस फंड को इस रूप में चीयर किया गया, यानी कि इस बात की खुशी मनाई गई कि भाई ये एक तरह से कोप 28 की सफलता है, इस फंड को इस्टेब्लिश करना। लेकिन ये जो फंड इस्टेब्लिश किया गया है has only been approved on the condition, ये फंड इस कंडीशन पे अप्रूव किया गया है दैट इट, कि ये जो फंड है नॉट बी कंसीडर्ड, इस फंड को इस रूप में कंसीडर ना किया जाए। कंसीडर करने का मतलब होता है मानना, एज यानी कि इस फंड को इस रूप में ना माना जाए compensation for historical carbon pollution, कि ऐतिहासिक रूप से जो कार्बन प्रदूषण हुआ है उसका हर्जाना या उसकी क्षतिपूर्ति इसे ना माना जाए, यानी कि ये जो 750 मिलियन डॉलर दिए जा रहे हैं ये वर्तमान से संबंधित हैं, इसे हिस्टोरिकल कार्बन पॉल्यूशन का कंपनसेशन न माना जाए। Related to this is the larger concern, इसी से संबंधित एक बड़ी जो चिंता का विषय है वो ये दैट कि COP meetings are deemed as historic on only when they insert new verb PHRASES. अब इसी चीज़ से जुड़ी हुई एक और बात यह है कि ये जो कॉप मीटिंग्स है, डीम का मतलब होता है किसी चीज़ को मानना, तो कॉप मीटिंग्स जो है उन्हें ऐतिहासिक माना जाता है। कब? When they insert new verb PHRASES, यानी कि ये जो कॉप मीटिंग्स होती हैं ये जब कुछ नए शब्दों को इंट्रोड्यूस करती हैं, नए शब्दों को इंसर्ट करती हैं, जैसे कि phase out, phase down, transition. अब देखो ये जैसे फेज आउट है, फेज डाउन है, इनका मतलब होता है चरण दर चरण कमी लाना किसी चीज़ में, धीरे धीरे कटौती करना। ट्रांजिशन का मतलब क्या होता है? एक तरह से परिवर्तन, जैसे कि आप जो है पेट्रोल और डीजल से चलने वाले वाहनों का प्रयोग कर रहे थे और अब आप इलेक्ट्रिक वाहनों का प्रयोग करने लगे, तो इसे हम क्या कहेंगे? इसे हम कहेंगे ट्रांजिशन। तो इस तरह के जो वर्ड्स हैं अगर इनका प्रयोग किया जाता है तो ये जो कॉप मीटिंग्स है उनको हिस्टोरिक कहा जाता है। On cutting emissions, on cutting emissions कि भाई ये जो उत्सर्जन है इसको कट करने के बारे में जब इस तरह के वर्ड्स प्रयोग किए जाते हैं तो कॉप मीटिंग्स को ऐतिहासिक माना जाता है। बट लेकिन आर बैनल, बैनल का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा ऑर्डिनरी, जो कि बिल्कुल भी ओरिजिनल नहीं है, है ना, उसको हम बोलते हैं बैनल।
When they consider how little money, how little money and technology have been channeled for fossil fuel de addiction, कि ठीक है इन कॉप मीटिंग्स को तब तो आप ऐतिहासिक मानते हो जब नए वर्ड्स जैसे कि phase out, phase down, transition इनका प्रयोग करते हो, लेकिन इस बारे में आप बिल्कुल भी जो है इंटरेस्टेड नहीं हो, यानी कि वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा आप, आप कह सकते हो कि बिल्कुल भी ओरिजिनलिटी नहीं दिखाते। कब? व्हेन दे कंसीडर, कंसीडर का मतलब है यहाँ पे विचार करना, how little money and technology have been channel, channel का मतलब है कि प्रॉपरली किसी चीज़ को कहीं पे भेजना, for fossil fuel de addiction, कि ये जो फॉसिल फ्यूल है, जो जीवाश्म ईंधन का प्रयोग है, जीवाश्म ईंधन का जो एडिक्शन है उसे कम किया जाए, उसके लिए प्रॉपर मनी और प्रॉपर टेक्नोलॉजी को चैनल करना भी तो ज़रूरी है कि भाई जो विकसित देश हैं वो विकासशील देशों को प्रॉपर मनी और प्रॉपर टेक्नोलॉजी उपलब्ध कराएँ ताकि वे जो है फॉसिल फ्यूल को का यूज़ करना कम करें। तो इस बारे में कोई ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता। इट इज़ टाइम, अब आप कह सकते हो कि एकदम वक्त हो गया है दैट कि future meetings use the science to promote justice and equity, कि आगे आने वाले भविष्य में जो सी ओ पी मीटिंग्स होती हैं वे मीटिंग्स क्या करें, विज्ञान का प्रयोग करते हुए न्याय और निष्पक्षता को प्रमोट करें, यानी कि वास्तव में विज्ञान का सहारा लेके वास्तव में देखा जाए एकदम इम्पार्शियल तरीके से जो है काम किया जाए इस क्षेत्र में। एंड स्ट्रेंथन फेथ, स्ट्रेंथन का मतलब हो गया और मजबूत करना, और इस बात को मजबूत किया जाए, किस बात को मजबूत किया जाए, इस विश्वास को और ज़्यादा मजबूत किया जाए, किस चीज़ में विश्वास, in what is now one of the few working multilateral processes, कि अगर हम क्लाइमेट चेंज की बात करें तो ये एक मल्टीलेटरल प्रोसेस है। मल्टीलेटरल का मतलब होता है बहुपक्षीय, बहुपक्षीय का मतलब है कि यहाँ पे एक दो तीन नहीं कई देश जो हैं इस प्रक्रिया से जुड़े हुए हैं। तो कुल मिला के बहुत कम ऐसी प्रक्रियाएं हैं जिन पर कई देश जो है मिलके काम कर रहे हैं, उन्हीं में से एक है क्लाइमेट चेंज। तो ये जो पूरी की पूरी प्रक्रिया है, इस प्रक्रिया में विश्वास जो है और ज़्यादा बढ़े, तो उस चीज़ के लिए ज़रूरी है कि विज्ञान समर्थित न्याय और निष्पक्षता को बढ़ावा दिया जाए। ये था हमारा आज का एडिटोरियल।